लो cricket lovers तो पहला मुकाबला तो Australia ने अपने नाम किया और दूसरा मुकाबला देखते हैं को जीतेगा और यह मुकाबला day night होने वाला है क्या यहाँ पर England comeback करेगा क्योंकि एडिलेड में मैच होने वाला है जानेंगे इस मैच में क्या खास देखने को मिलेगा पिछ रिपोर्ट जानेंगे वैदर रिपोर्ट जानेंगे और क्या प्लेंग 11 होने वाली है और इस पिछ से जोड़े कुछ बड़े स्टैट्स आपके साथ शियर करूँगा जानने के लि उनकी back में काफ़ी ज़्यादा निशान थे तो क्या वो fit हैं ये देखना काफ़ी दिल्चस्प रहेगा अब बात करते हैं कि Adelaide में कैसा माहुल रहने वाला है क्योंकि Adelaide औस्टला की सबसे बहतरीन pitch माने जाती है बैटिंग फेवर्ट के लिए शुरू के तीन दिन तो बिल्कुल फ्लैट रहेगी गेंदबाजों के लिए इतनी मज़ नहीं है परन्तु पिंक बोल है इंडिया का जब आखरी मुका पहला मुकाबला हुआ था तो भाई औस्टला ने इंडिया को रोन दिया था तो कुछ आपको साथ स्टेट शेयर करता हूँ कि अभी यहाँ पर 79 मैचेज हुए है जिसमें पहले बलेबाजी करने वाली टीम 38 मुकाबले जीती है और गेंदबाजी करने वाली टीम 22 मुकाबले जीती है और 19 मैच ड्रो हुए है तो इससे आपको अंदाज जाना चेए कि यहाँ पर है पहले बलेबाजी करने वाली टीम है उसके पास एडवंटेज है अगर बड़ा स्कोर लगा देते हैं तो इसके अलाव बात करते हैं कि एवरेज स्कोर क्या है आगा अगर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर देखा जाए तो 385 सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर देखा जाए तो 354 फर्ड इनिंग का एवरेज स्कोर देखा जाए तो 278 और 4th इनिंग का 213 तो अब इससे समझ जाना चाहिए कि जो की 4 तेनिंग होगी ना काफी crucial होगी और ऑस्टला की गेंदबास बहुत जबरदस फोर्म में है परन्तु हैसलवूड के भाहर जाने से बहुत बहुत जटका लगेगा क्योंकि जायर रिचर्टसन रिप्लेस्मेंट आए है और हैसलवूड बहुत जबरदस काम करते हैं और पका देते हैं बैट्समेंट को और विकेट निकाल के वही जटते है crucial विकेट जो होती है बाकी काम आपके पैट कमेंस भी कर लेते हैं नंबर वन टेस्ट में जो गेंदबास है इसके अलावब अगर बात करें कि इस पिछ से क्या मदद मिलेगी यह जो पिछ है ना आपको यहाँ पर क्रैक जब आएंगे तब आप मदद ले सकते हैं आपके ज़्यादा स्पिनर्स को निकलाएगे टिम सिर्फ एक स्पिनर को आने की सोचेगी जो की क्रैक पर विल्कुल निशाना सादेगा और बैट्समेन के लिए मुसीबत बनाता जाएगा परन्तु शुरू के तीन दिन गेंदबास हो को इतना सपोर्ट नहीं मिलेगा तो उनको अपनी स्किल से विगेट लेने पड़ेंगे और आपनी स्किल उनको यूज़ करनी पड़ेगी इसके लावा बात करते हैं कि यहां का वैदर रिपोर्ट क्या कहरा दो पांचों दिन बहुत ही अच्छा वैदर होने वाला है और विंड थोड़ी सी चलती आपको नज़र आएगे या फिर उस्मान खाजा कहलेंगे उनके साथ ओपनी करते हैं आपको मारकस हैरिस नज़र आएंगे तीसरे नमबर पर लबुशेंड फिर आपको देखेंगे स्मित फिर ट्रैविस हैड फिर कैमरें ग्रीन उसके बाद एलेक्स कैरी देन पैट कमिस जो की कप्तान है बहुत ही अच्छी कप्तानी करिये इनों ने इसके बाद मिछिल स्टार्क नथन लाइन या फिर आपको लास्ट में देखेंगे जायर इचरडसन या फिर माइकल नैसेर देखते किसको मुखा देंगे इसके बाद करते हैं इंगलैंड की ओपनिंग जोड़ी की रोरी बंस और हमीद ऑस्टिलिया में कुछ खास नहीं कर पाएं इनको भी यहाँ पर कुछ बड़ा करना पड़ेगा अगर एडलेड में भी यह जोड़ी नहीं कर पाते कुछ तो यह सीरीज रोरी बंस का करियर डेसाइड कर सकती है तीसरे नमबर आपको मलान दिखेंगे चोती पर रूट उसके बाद आपको दिखेंगे स्टॉक्स, पॉप्स और बटलर देन वॉक्स, रोबिंसन या फिर एंडरसन में से कोई आपको एक दिख सकता है क्योंकि यहाँ पर एंडरसन फिट नहीं थे अपफिट है, एंडरसन और ब्रोड दोनों को मकबला खिलाएंगे जहाँ पर पेसर स्को इतनी ज़्यादा मदने परन तो पिंक बोल टेस्ट है वो भी ऑस्टिलिया में बैट्समन फिट पीगवर्ड पीछे है तो यहाँ पर देख सकता है, कोई भी भी हो सकता है जहाँ मार्क वूड या फिर बैट्समें से आपको एक खेलते हुन ज़र आएंगे या फिर जैक लिच और ब्रोड में साब को एक खेलते हैं नुझे तो यहाँ पर मैं आपको बता दिया है जो यह टीम पहले बलेवाजी करेगी उसके पक्ष में कहीं कहीं मुकाबला जा सकता है और लंबा स्कोर लगाई है अगर पहले बलेवाजी करें आप 200 डैसों बनाते हैं तो आपके लिए कहीं मुसिबत होने वाले क्योंकि जो दूसरी इनिंग खेलेंगे अगर पहले ही दिन किसी टिम की सेकंड इनिंग स्टार्ट हो जाती है तो वहाँ पर बहुत दबाव बन सकता है तो आई थिंग आपको वीडियो पसंद आए होगी अच्छे लेगे तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना मिलते हैं नेक्स स्टूडियो में करकेट से जोड़ी अपडेट के साथ